प्रेक्टिस मैच भी खेला है इस मैच में टीम इंडिया का निर्तित पर रोहिश शर्मा ने किया क्योंकि वराट कोली और आजिक रहाडे को चोट की सिकायत थी रोहिश शर्मा आगामी सीरीज में टीम इंडिया के लिए एहन बल्लेवाद होने वाले हैं लेकिन और श्रेलिया के पूर्व दिगज स्पैनर वरेड हॉक का मानना है कि यदि इंग्लेंड के खिलाफ टेस्ट सीरीज में रोहिश शर्मा रन बनाते हैं तो यह आश्चर यजनक रहेगा उनकी अनुसार रोहिश शर्मा इस सीरीज में जूसती हुए नजर आएंगे इंग्लेंड के खिलाफ होने वाली रिकॉर्ड अच्छा नहीं है बात अगर इंग्लेंट की करें तो आगामी टेस्ट सीरीज में बाए सर्टुवर्ट व्रोड और जेम्स एडर्शन जैसे दिग्जज गेंदवाजों के सामने मुस्किल मेनेजर आएंगे खास तोर पर ड्यूक गेंद के सामने सलामी बल्लेवास करना उनके लिए कठिन साबित होगा इंग्लेंट सीरीज में यदि रोहिश शेर्मा रन बनाएंगे तो मुझे बहुत आश्चरिय होगा ICC World Test Championship के फाइनल में भी रोहिश शेर्मा को बल्लेवाजी में अच्छी सुरूबात मिली थी लेकिन भै उसे बड़ी पारी में तबदील नहीं कर पाए एक सलामी बल्लेवास के रूप में रोहिश शेर्मा की परिक्षा इंग्लेंड सीरीज में जरूर होगी हाला कि अभ्यास मैच की एक पारी में भै जादा कमाल नहीं दिखा पाए लेकिन टीम इंडिया को उनसे उमीद है कि भै सीरीज के हर एक मैच में टीम को शानदर सुरूबात देंगे और एक वरिष्ट बल्लिवास की रूप में अपना योगदान देते हुए नजर आएंगे रोहिश शेर्मा ने पिछले कुछ सालों में सलामी बल्लिवास की रूप में अपना इस्थान टेस्ट गर्केट में भी पक्का कर लिया है रोहिश शेर्मा के बारे में आपका क्या कहना है कॉमेंट करके अपनी राय जरूर बताएं चैनल को सब्सक्राइब करें मिलते हैं गली वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार